Strategic and operational management. Strategic management में हम तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा केयरफुली देखते हैं। सबसे पहले एनालिसिस, डिसीजन और एक्शन। सबसे पहले जो एनालिसिस है वो है आपका प्लानिंग या वो आपका एक तज्जिया है, आपका एक व्यू पॉइंट है, वो देखना होता है कि हम जो Strategic Management की बात कर रहे हैं तो मैनेजमेंट के कोई ना कोई गोल्स होंगे और वो जो गोल्स हैं वो डेफिनेटली वो किसी विजन, किसी मिशन या किसी स्ट्रैटेजिक ऑब्जेक्टिव्स को देखते हुए बनाए गए होंगे। और जब हम उन गोल्स की बात करते हैं, उसका एनालिसिस करते हैं, उसका तज्जिया करते हैं कि हमारी कंपनी या हमारी फर्म के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, हमारी उसके मकासद क्या हैं, तो उन मकासद को देखा ये जाता है कि हमारा इस कंपनी, इस फर्म या इस इंडस्ट्री का ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका विजन क्या है, हम क्या करना चाह रहे हैं। तो वो जो हमारा पर्पस है उसको वेल डिफाइंड होना चाहिए और उसी मिशन के मुताबिक, स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव के मुताबिक हम अपना स्ट्रेटेजिक गोल्स डिसाइड करते हैं या डिजाइन करते हैं। उसके बाद हम अपने फर्म के एनवायरनमेंट को देखते हैं कि उसका इंटरनल एनवायरनमेंट कैसा है, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट कैसा है, लोगों के साथ हम कैसे डील करते हैं, फर्म बेसिकली डील करती है लोगों के साथ या मटीरियलिस्टिक है, वो किस तरह की है, उसकी नेचर को एनालिस एनालाइज किया जाता है। इस एनालिसिस के बाद बारी आती है डिसीजन करने की कि हमारी जो इंडस्ट्री है, जो हमारी फर्म है, वो किस इंडस्ट्रीज के को कम्पीट कर रही है। आइदर वो जो हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि हमारी इस फर्म से रिलेटेड और कौन-कौन सी इंडस्ट्रीज हैं जिनके साथ हमें कम्पीट करना है और हम किस तरह से कम्पीट कर सकते हैं। तो ये जो डिसीजन है वो हमें बहुत ज़्यादा Strategic Management में डिफाइन, जब हम डेफिनेशन की बात करते हैं Strategic Management की, तो स्ट्रेटजी बनाने के लिए सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि आप, आप आपकी जो फर्म है वो किसके साथ कम्पीट कर रही है, उसका मुकाबला किसके साथ है, वो वहां पे कैसे अपनी जगह बना सकती है, वो कहाँ पे सेटल डाउन हो सकती है और उसको कैसे सेटल डाउन किया जा सकता है। उसके बाद आता है एलोकेशंस या एक्शंस। एक्शंस में हम देखते हैं कि हम किस तरह से नेसेसरी रिसोर्सेज को एलोकेट कर सकते हैं। हमें ह्यूमन रिसोर्सेज चाहिए, फाइनेंशियल रिसोर्सेज चाहिए या मटेरियल रिसोर्सेज चाहिए, तो हम उनको प्रॉपर तरीके से कैसे एलोकेट करें। हमें फाइनेंस डिपार्टमेंट में कितने लोग रिक्वायर्ड हैं, हमें जो प्लानिंग एंड डिवीजन में कितने लोग रिक्वायर्ड हैं, हमें उसी अगर हम क्वालिटी से रिलेटेड अगर बात करते हैं, क्वालिटी इन्हेंसमेंट सेल है उस वो बना दिया तो उसमें हमें कितने लोग रिक्वायर्ड होंगे, रिसर्च से रिलेटेड हमें लोग कितने रिक्वायर्ड होंगे, ये सारी चीजें हमें एलोकेशन करते हुए देखना होता है। उसके बाद हम देखते हैं कि हम ऑर्गेनाइजेशन के जो स्ट्रेटजीज है उसको रियलिटीज में कैसे लेकर आ सकते हैं, जो हमने ऑब्जेक्टिव बनाए, जो हमने डिसीजंस लेने हैं जो हमने अपने माइंड में विजन, मिशन, जो स्ट्रैटेजिक ऑब्जेक्टिव्स बनाए उनको हम रियलिटी में कैसे लेकर आएंगे, तो वो भी हमें पता चलता है जब हम Strategic Management प्रॉपर तरीके से डिफाइन करते हैं। Strategic Management एक प्रोसेस है जिसका मतलब यह है कि हम ऑर्गेनाइजेशन में जो स्ट्रेटजीज बनाते हैं, जो प्रोसेस से गुजरते हैं, जो जो हम ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड करते हैं, जो भी हम तरीक़ेकार इस्तेमाल करते हैं जिसमें हम अच्छी परफॉर्मेंस हासिल कर सकें, हम ऑर्गेनाइजेशन को बेहतर से बेहतर बना सकें, उसके लिए जो Strategic Management बहुत ज़्यादा हमारे जो है वो काम आती है कि हम स्ट्रेटेजिकली मैनेजमेंट को डिफाइन कर सकते हैं और इस प्रोसेस को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। Strategic management is all about the identification and description of strategies कि वो कौन कौन से टैक्टिक्स हैं, वो कौन कौन सी स्ट्रेटजीज हैं, वो तरीक़ेकार कौन सा है जिससे मैनेजर्स जो है वो अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए अपनी परफॉर्मेंस बेहतर बनाते हैं, कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस देखते हैं कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन के क्या क्या एडवांटेजेस हो सकते हैं, उसकी क्या ऑल्टरनेटिव हो सकते हैं जिसके थ्रू हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन के जो परफॉर्मेंस है उसको बेहतर बना सकते हैं। Strategic Management अगर हम देखें तो ये इसमें हम स्टडी करते हैं कि कोई भी फर्म वो किस तरह से आउट परफॉर्म करती है, वो किस तरह से परफॉर्म करती है और हम उसमें कौन से कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस लेकर आ सकते हैं ताकि वो हमारी जो फर्म है वो मार्केट में एक वैल्यूएबल प्लेस, वैल्यूएबल जो है वो आइडेंटिटी रख सके और एक यूनिकनेस हम उसकी बरकरार रख सकें। तो इसमें ऐसा होना चाहिए कि आपकी फर्म को कोई रेप्लिकेट ना कर सके, कोई डुप्लीकेट ना बना सके, कोई इसकी कॉपी ना कर सके और वो एक डिफिकल्ट इस प्रोसेस से तभी गुजरेगी, ये तभी पॉसिबल होगा जब आप इसमें सारी प्रॉपर तरीके से मैनेजमेंट करते हैं, प्रॉपर तरीके से आप इसकी जो है प्लानिंग करते हैं। टोटल ऑर्गेनाइजेशन पर्सपेक्टिव अगर हम देखें तो इंटीग्रेशन की जाती है कि हम फंक्शनल एरियाज में किस तरह से इंटीग्रेट करते हैं, हमारे रोल्स कैसे हैं, हम किस तरह से जो कंपनी है, मैनेजमेंट है, उसके फंक्शंस को प्रॉपर तरीके से एड्रेस करते हैं। Strategic Management कंसिस्टेड है एनालिसिस पे, डिसीजंस पे, एक्शंस पे कि ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी एनालिसिस किए जाएंगे, डिसीजन मेकिंग होगी, जितने ऑब्जेक्टिव्स बनाए जाएंगे, उनसे रिलेटेड रिसोर्सेज को एलोकेट करना है, कितने लोगों को हम किस तरह से रिक्रूट करते हैं, किस तरह से हमें कंपनी के एनवायरनमेंट को बेहतर बनाना है और फिर अपनी उस फर्म को, उस जो इंडस्ट्री है वहां पे उसको एक कॉम्पिटिटिव नाम पैदा करना है, उसके लिए Strategic Management प्रोसेस बहुत ज़्यादा काम आता है। अब Strategic Management प्रोसेस किस तरह से काम करता है कि सबसे पहले हम देखते हैं कि इन्वायरमेंटल स्कैनिंग करते हैं कि हम किस एनवायरनमेंट में हैं। उसमें हम इस प्रोसेस को रेफर करते हैं कि इस प्रोसेस में हम डाटा कलेक्ट करते हैं कि हमारी जो फर्म है वो कहाँ पे है, उसकी किस तरह से इंफॉर्मेशन जो स्ट्रेटेजिक पर्पसेस हैं उससे रिलेटेड हमें कौन कौन से डाटा चाहिए। हमें ये पता होना चाहिए कि ये मार्केट में कितने लोग होते हैं, बायर्स कौन कौन से हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप एक यूनिवर्सिटी बनाना चाहते हैं, आप एक जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ओपन करना चाहते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि वहाँ के स्टूडेंट्स को कौन सी यूनिवर्सिटी की ज़रूरत है, कौन से इंस्टीट्यूशंस की ज़रूरत है, और वो यूनिवर्सिटी ऑलरेडी वहाँ पे कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ अवेलेबल हैं और वो कहाँ किस लेवल पे हैं, और आप अपने इंडस्ट्री का, अपनी फर्म का लेवल किस लेवल तक लेके जाना चाहते हैं। तो इन्वायरमेंटल जो स्कैनिंग है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको लोगों का, पॉपुलेशन का, सैंपल का, उस एनवायरनमेंट का, उस एरिया के कॉम्पिटिटिवनेस का जो है वो पूरा जो है वो डाटा अवेलेबल होना चाहिए आपके पास, उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो। उसके बाद स्ट्रेटजी फॉर्मुलेशन है। प्रोसेस क्या है कि हम जब डिसाइड कर रहे होते हैं कि हमें बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन देना है कि हम अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए सबसे बेहतरीन जो तरीक़ेकार है वो अपनाना होगा, और उसमें फिर हम स्ट्रैटेजिकली अपनी इम्प्लीमेंटेशन करेंगे कि जो एक्शन आपने डिसाइड किया है, जो एक्शन आपने डिसाइड किया है उस एक्शन के तहत आप उस पर एक्शन प्लान को इम्प्लीमेंट करवाएंगे। और फिर स्ट्रैटेजी इवेलुएशन की जाती है कि हम देखते हैं कि जो हमने एनवायरनमेंट को देखा था, एनवायरनमेंट को स्कैन किया, फिर हमने उसके मुताबिक अपनी जिस तरीके से अपनी जो पॉलिसीज बनाई, जिस तरह से डिज़ाइन किया, फिर इम्प्लीमेंट किया, तो वो किस हद तक हमारे काम आई है और किस तरह से, तो उसकी पूरी इवेलुएशन हम आखिर में करते हैं। उसके बाद स्ट्रैटेजिक डिसीजन मेकिंग है कि जिसमें हम मेजर रिसोर्सेज को देखते हैं कि वो हमारी ऑर्गेनाइजेशन में किस तरह से काम आती हैं। ये डिसीजंस हमें इस तरह से कि पता चलता है इस प्रोसेस से कि जब आप कोई रिसोर्सेज को एलोकेट कैसे करना है, उसको ऑर्गेनाइज कैसे करना है, फिर री एलोकेट कैसे करना है, ये सारी चीज़ें हम डिसीजन मेकिंग स्ट्रेटजीज में बनाते हैं। डिसीजन मेकिंग जब भी की जाती है वो हार्मोनाइजिंग ऑर्गेनाइजेशनल रिसोर्सेज के मुताबिक कि हम अपनी कैपेबिलिटीज देखते हैं, हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड जितने भी थ्रेट्स हैं, जितने भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उनको जहन में रखते हैं। उसके बाद जब स्ट्रेटेजिक डिसीजन की जाती है उसमें ये भी देखा जाता है कि जो ऑर्गेनाइजेशनल एक्टिविटीज़ हैं वो किस रेंज तक हैं। उसके बाद ये देखा जाता है कि हम अपने ऑर्गेनाइजेशन में हमें किस तरह की चीज़ें चाहिए और किस तरह की चीज़ें हमें नहीं चाहिए, तो उस चीज़ का भी डिसीजन मेकिंग करते वक्त ध्यान में रखा जाता है। स्ट्रेटेजिक डिसीजन इन्वॉल्व किया जाता है कि हम जो मेजर जो चेंज है वो हमें देखना होगा कि ऑर्गेनाइजेशन में कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम चेंज कर सकते हैं या एवर चेंजिंग एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकते हैं, और उसी के मुताबिक जो अपने डिसीजन मेकिंग है वो की जाती है। और Strategic मैनेज डिसीजंस में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नेचर में होते हैं क्योंकि Strategic Management या स्ट्रैटेजिक डिसीजंस जो है वो टॉप मोस्ट लेवल से स्टार्ट होते हैं और वो डील किए जाते हैं कि हम अपने इन्वायरमेंट को, हम अपनी फर्म को फ्यूचर में किस तरह से देखना चाहते हैं और उससे रिलेटेड हम कौन कौन से रिस्क ले सकते हैं। बेनिफिट्स क्या है Strategic Management के केस में? Financial benefit, non financial benefits और क्लोजिंग थॉट्स आ जाती हैं। अगर हम फाइनेंशियल बेनिफिट्स में देखें तो हमें ये पता चलता है कि जब हम Strategic Management करते हैं तो काफ़ी सारी स्टडीज से हमें पता चल जाता है कि आप अपनी कंपनी को कैसे प्रॉफिटेबल बना सकते हैं, कैसे सक्सेसफुल बना सकते हैं और इसमें किस तरह से जो बेनिफिट है वो ले सकते हैं स्ट्रेटेजिक प्लानिंग के तहत, Strategic Management. और उसके बाद नॉन फाइनेंशियल बेनिफिट्स अगर हम देखें तो ये जो पिछला हमारा जो सेक्शन है जिसमें हमने फाइनेंशियल मैनेजमेंट की बात की है, ये बेसिकली आपका टेंजिबल बेनिफिट्स में आ जाता है कि इस बेनिफिट के तहत आपको पता चल जाता है कि जो आपकी जो Strategic Management है वो किस तरह से इंगेज रही है एक्सटर्नल थ्रेट्स को देखने में, वो कैसे अवेयर रही, वो किस तरह से उन, उनको पता चला कि हमारी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, हमारे कॉम्पिटिटर्स की स्ट्रेंथ्स क्या है, हमारी वीकनेसेस क्या हैं या हमारे कॉम्पिटिटर्स की वीकनेसेस क्या हैं। फिर हम अपने एम्प्लॉयज़ को उस प्रोडक्टिव एम्प्लॉय की एम्प्लॉय की प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए वैसी स्ट्रेटजीज लेते हैं और ताकि वो हमें और ज़्यादा प्रोडक्टिव काम करके दे सकें और फिर हमारे जो रिजल्ट्स हैं वो प्रॉपर तरीके से हाईलाइटेड फॉर्म में नज़र आ सकें और हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन को रिजल्ट ओरिएंटेड बना सकें। उसके बाद नॉन फाइनेंशियल बेनिफिट अगर देखें तो बहुत ज़्यादा लेसर रेजिस्टेंस होता है चेंज की तरफ। ये इनके पास एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग हमें आ जाती है। फिर हम देख सकते हैं कि हमारी जो परफॉर्मेंस है या हमारे रिवॉर्ड्स हैं कंपनी के, उनमें कितना डिफरेंस है और कितनी वो क्लैरिटी हमें मिल जाती है जब हम नॉन नॉन फाइनेंशियल बेनिफिट्स को।